नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव में कांग्रेस का प्रदर्शन अपेक्षा के अनुरूप नहीं रहा। हरियाणा विधानसभा चुनाव में तो उसने ऐसी हवा बना दी थी कि कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है, लेकिन कांग्रेस सत्ता से बहुत दूर रह गई। तो ये जो निराशाजनक प्रदर्शन रहा है, उसके बाद जो इंडी गठबंधन के घटक हैं वो कांग्रेस पर हमले करने लगे हैं। हम आपको बता दें कि कई सहयोगी दलों ने कांग्रेस को आत्ममंथन की, आत्मचिंतन की सलाह दी है। और ऐसा इसलिए कह रहे हैं सहयोगी दल क्योंकि विधानसभा चुनाव में अक्सर देखा जाता है कि सहयोगियों को कांग्रेस साथ लेकर नहीं चलती, वो एकला चलो की राह पर चल पड़ती है। तो अब जो सहयोगी दल उसको सलाह दे रहे हैं कि आत्मचिंतन करो, सबको साथ लेकर चलो, और ख़ास तौर पे महाराष्ट्र जहां पर जल्द ही विधानसभा चुनाव होने हैं, वहां से तो विरोध के स्वर उठने लग गए हैं सहयोगी दलों के। शिवसेना के दो नेताओं ने बड़ी बातें कही हैं, BJP की तारीफ की है कि देखिए BJP से सीखिए कि किस तरीके से वो चुनाव लड़ती है, चुनाव जीतना जानती है, और कांग्रेस जिस तरीके से सिर्फ बातों में, बैठकों में उलझाए रखती है, वो उसका समय चला गया है, उससे बाहर निकलना होगा, कुछ करके दिखाना होगा। आपको shivsena UBT के जो दो नेता हैं, संजय राउत और प्रियंका चतुर्वेदी, इन दोनों के बयान सुनाते हैं। सुनिए और समझिए कि महाराष्ट्र में जो ये mva का गठबंधन है, इसमें क्या सीटों का बंटवारा सहजता से हो जाएगा, क्योंकि ये जो दो नेताओं के बयान आए हैं वो दिखा रहे हैं कि सब कुछ सामान्य नहीं है वहां पर mva गठबंधन में।
बात ऐसी है, हरियाणा के साथ जम्मू कश्मीर का भी चुनाव हो गया। जम्मू कश्मीर में भी नव्वद विधायक है और हरियाणा में भी नब्बे नाइन्टी है ना, नब्बे है, नब्बे नब्बे वाला मामला था ये। तो एक वन नाइन्टी, फिफ्टी फिफ्टी नहीं, नाइन्टी नाइन्टी हो गया। एक नाइन्टी गया इंडिया आघाड़ी के, इंडिया गठबंधन के पास और दूसरा आया BJP के पास। दोनों स्टेट का अपना अपना एक महत्व है, लेकिन BJP के लिए जम्मू-कश्मीर का महत्व सबसे ज्यादा रहा। 370 हटाया तो 2024 के चुनाव में प्रचार का मुद्दा रहा। मोदी जी तो और अमित शाह जी जगह जगह जाकर हमने एक ऐसी मर्दानगी दिखाई और 370 को हटा दिया, लेकिन जहां से आपने हटाया वहां आप हार गए। क्या बताए, ये आप देख लीजिए, आप हार गए। जम्मू-कश्मीर में हम इसलिए जीते कि वहां इंडिया गठबंधन चुनाव लड़ रहा था उमर अब्दुल्ला जी के या डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला जी के नेतृत्व में। इंडिया आघाड़ी का विजय है, वहां कांग्रेस उनके साथ और भी होते। हरियाणा में इंडिया गठबंधन नहीं बन पाया। हरियाणा में इंडिया गठबंधन नहीं बन पाया क्योंकि वहां कांग्रेस को लगता था कि बस हम अपने ताकत पर, अपने बलबूते पर जीतेंगे तो सत्ता में और कोई भागीदार नहीं चाहिए। तो हमारे जो मित्र है हुड्डा जी या कांग्रेस के नेता है, उनको लगा कि हम ही जीतेंगे। अगर समाजवादी पार्टी है अखिलेश जी की, आप है केजरीवाल साहब के नेतृत्व में, हमारे जैसे छोटे छोटे दल है, हमारे खाते में एक दो सीटें आ जाती तो जरूर ये जो चित्र है, ये निर्णय है जो जनता ने दिया, उसमें जरूर बदलाव होता। मैं ये मानता हूं कि भारतीय जनता पार्टी ने जो चुनाव लड़ा है वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से लड़ा है। हारी हुई बाजी BJP ने जीत ली, ये मान्य करना पड़ेगा। और कांग्रेस तो जीत रही थी, ऐसी कोई व्यक्ति नहीं मुझे मिली देश में कि जो बोल रही थी, या पत्रकार हो या सर्वे की तो बात नहीं करूंगा कि BJP आ रही है, लेकिन BJP आ गई। उनकी एक यंत्रणा है, उनका एक सिस्टम है, उनका एक मैनेजमेंट है, उनको मानना पड़ेगा।
सर, मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे का बयान आया कि Haryana के बाद अब अब महाराष्ट्र में भी इसी तरह से होगा। एकनाथ शिंदे का।
हाँ, तो उनको जाओ Haryana में बैठो, जैसे कि आपके वजह से चुनाव जीता है वहां। महाराष्ट्र की बात अलग है, महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे है, महाराष्ट्र में शरद पवार साहब है। ये एकनाथ शिंदे को भूलना नहीं चाहिए। जो वहां हो गया Haryana में, Haryana की बात Haryana तक रहेगी, महाराष्ट्र की बात महाराष्ट्र में रहेगी। यहां आप कुछ भी करिए, आप जीतने वाले नहीं है। यहां हमारी आघाड़ी है, हम एक साथ है, एक साथ रहेंगे और चुनाव जीतेंगे।
हमारा स्टैंड यही है कि INDIA गठबंधन ने जम्मू और कश्मीर में अच्छा काम किया है और सरकार बनने वाली है। और Haryana में कांग्रेस ने ये लड़ाई लड़ी है, वहाँ पे जो बाकी गठबंधन थे वो बन नहीं पाए थे और उनको हार का सामना करना पड़ रहा है। इतनी एंटी इनकम्बेंसी थी, हम देख रहे थे, सवाल उठाए जा रहे थे भारतीय जनता पार्टी पे, इतने इनकमिंग हो रही थी कांग्रेस पार्टी में, जिन्हें सबने राइट ऑफ कर दिया भारतीय जनता पार्टी को, फिर भी भारतीय जनता पार्टी जीत कर आई, उनके लिए बधाई का विषय है। साथ ही साथ कांग्रेस के लिए आत्मचिंतन का विषय है कि कहीं टिकट डिस्ट्रीब्यूशन में या कोऑर्डिनेशन में या नैरेटिव सेटिंग में कहीं कहाँ कहाँ कमियां रह गई, वो I am sure उस पर मंथन करेंगे, विचार करेंगे और कोर्स करेक्शन होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अब Haryana में विजयी हुए हैं तो उन्होंने विजयी अपने भाषण भाषण में ये बातें कही हैं, पर कहीं ना कहीं मैं उम्मीद करती हूँ उन्होंने जम्मू और कश्मीर पर भी चर्चा की होगी, जहां जम्मू और कश्मीर में 10 साल चुनाव नहीं हुए, 370 हटने के बाद प्रधानमंत्री से लेकर गृह मंत्री ने कहा कि वहां पे आतंकवाद खत्म खत्म हो गया, डेमोक्रेसी और पुख्ता होगी, साथ ही साथ स्टेटहुड वापस मिलेगा। फिर ये भी कहा गया कि इस तरीके से डेवलपमेंट हो रहा है वहां पर, वो सब जनता ने खारिज कर दिया। भारतीय जनता पार्टी के साथ अगर लॉन्गेस्ट स्टैंडिंग अलायंस था तो शिवसेना का था। शिवसेना को जिस तरीके से पीठ में खंजर घोपा गया 2019 में, फिर उसके बाद पार्टी को तोड़ने का काम किया गया, फिर इलेक्शन कमीशन से लेकर आपने सारी सेंट्रल एजेंसीज और यंत्रणा यूज कर कर शिवसेना में फूट डाली।
आप अगर बात करते हैं, आप अगर चिराग पासवान जी की पार्टी देखें, आपने चिराग पासवान, राम विलास पासवान जी आपके अलायंस थे, आपने उनकी पार्टी को तोड़ने का काम किया, आपने शिरोमणि अकाली दल के साथ अपना काम देखा किस तरीके से आपने उनको निपटाने की कोशिश की। ये वो लोग हैं भारतीय जनता पार्टी जिनका हाथ थामकर अलायंस पार्टनर्स ने उनको मजबूत बनाया और मजबूत बनते ही इन्होंने सबसे पहले अपने ही अलायंस पार्टनर्स के साथ विश्वासघात किया। तो शायद वो अपनी खुद की ऑटोबायोग्राफी सुना रहे थे या भारतीय जनता पार्टी की जो नीति और नियत है उसके बारे में वर्णन कर रहे थे। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेतृत्व में लड़ी गई जम्मू और कश्मीर की लड़ाई, आ, मैं कहती हूँ एक सच में भारतीय जनता पार्टी के लिए एक वेकअप कॉल है कि आपने इतना झूठ परोसा जम्मू और कश्मीर के बारे में, आपने इतनी इतनी बातें कही कि आपने बहुत डेवलपमेंट लाए हैं, सब कुछ बहुत अच्छा है, कश्मीरी पंडितों के साथ अन्याय नहीं हो रहा है, पर अल्टीमेटली हार का सामना करना पड़ा। तो जनता ने दिखा दिया कि आप कितने भी झूठ बोलो दुनिया को और देश भर को, वो झूठ जब उनका वोट आएगा वो वोट के माध्यम से आपको सच्चाई का आईना दिखाएंगे। रही बात हरियाणा की, हरियाणा में मैं मानती हूँ कि सही में आत्मचिंतन करने का विषय है कि एक जीती हुई बाजी हारे हैं तो क्या कारण रहे होंगे, क्यों रहे होंगे, किस वजह से रहे होंगे और क्यों ऐसा है। जैसे हमने मध्य प्रदेश में भी देखा है, हम हरियाणा में भी देख रहे हैं कि क्यों ऐसा है जब जब कहीं ना कहीं एक डायरेक्ट फाइट आती है, चुनौती आती है, तो भारतीय जनता पार्टी उसमें विजयी साबित होती है। इंडिया ब्लॉक पूरी तरीके से सक्षम है और हम लोग सब एक साथ होकर पार्टी, सारी पार्टियों को, को प्रबल बनाना चाहते हैं, मजबूत बनाना चाहते हैं और जनता के का, के का विश्वास जीतकर एक मजबूत विकल्प देना चाहते हैं। उसमें हम सब कमिटेड हैं, हम सबका अलायंस, इंडिया अलायंस की तरफ हम हंड्रेड परसेंट कमिटमेंट है। साथ ही साथ यहाँ पर ये समझने की ज़रूरत है कि हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये है कि अपने पर्सनल एम्बिशंस, अपनी पार्टी के एम्बिशंस को थोड़ा दबाकर देश के हित में क्या है उसमें हम काम करें। और जो संविधान के खिलाफ काम करते हैं, विरोधी हैं, जैसे भारतीय जनता पार्टी है, जो रिजर्वेशन के विरोधी हैं, जो इक्वालिटी के विरोधी हैं, जो इंक्लूसिविटी के विरोधी हैं, वो ऐसी भारतीय जनता पार्टी को हराएं। ईवीएम को लेकर तो बहुत सारी चर्चा बार-बार होती रही है कि इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि उसकी जो डिपेंडेबिलिटी है उसके क्या वो कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है या नहीं। आज तक इलेक्शन कमीशन ने आकर उसको खुल के हमें नहीं बता पाए हैं, चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे वो खुद भारतीय जनता पार्टी हो, जब विपक्ष में थी, एल के आडवाणी जी के अगुवाई में एक किताब लिखी गई थी जिसके बारे में ईवीएम पे प्रश्न चिन्ह उठाए गए थे, सुब्रमण्यम स्वामी जी उसके बारे में उठाते रहते हैं, बहुत सारे ऐसे नेतागण हैं, फारूक अब्दुल्ला जी ने उठाया है, कांग्रेस पार्टी ने उठाया है, हमने भी उठाया है कि कितनी बार जो क्लोज फाइट्स होती हैं, क्लोज मार्जिन वाली फाइट्स होती हैं, कहीं ना कहीं ऐसा लगता है तो उस पर इलेक्शन कमीशन की बड़ी जिम्मेदारी होगी कि अपनी, अपना दायित्व समझें और डेमोक्रेसी को किसी तरीके से, इलेक्टोरल डेमोक्रेसी को का हनन ना होने दें।
जम्मू और कश्मीर नीड्स डेवलपमेंट। जम्मू और कश्मीर में 370 हटने के बाद 10 साल वहाँ पे सरकार नहीं रही है, अब 5 साल आ, सरकार नहीं रही है, 10 साल चुनाव नहीं हुए हैं, तो अब एक बड़ी जिम्मेदारी उनको मिली है, वहाँ की जनता ने दी है, तो उनकी उम्मीदों पे पूरा खरा उतरने के लिए बहुत सारा सहयोग सेंट्रल गवर्नमेंट से होगा ही। और सेंट्रल गवर्नमेंट ने वादा भी किया है, मोदी जी ने अपने हर चुनावी भाषण में कहा, अमित शाह ने कहा कि वापस स्टेटहुड बहाल करेंगे, तो उसमें कोऑर्डिनेशन होना ज़रूरी है। और ये कोऑर्डिनेशन के चलते जम्मू और कश्मीर की हित का कैसे बात की जाए, जम्मू और कश्मीर वासियों के हित की कैसे बात की जाए, वो उमर अब्दुल्ला जी के नेतृत्व में करेंगे। कहीं ना कहीं ये बहुत इंपॉर्टेंट संदेश आया है हरियाणा से, एक जीती हुई इलेक्शन हारी है और साथ ही साथ थर्ड टर्म हिस्ट्री क्रिएट की है भारतीय जनता पार्टी ने तीसरा टर्म लाकर, और इतना एंटी इनकम्बेंसी था, इतना लोगों में एक एक फीलिंग थी कि ये सरकार उनके लिए कुछ नहीं कर रही है, उसको विश्वास नहीं जीत पाई। ये तो खैर आत्मचिंतन करने का विषय ही है। साथ ही साथ कांग्रेस पार्टी को भी ये ध्यान देना होगा कि एज इंडिया अलायंस हम लोग जम्मू और कश्मीर में जीते हैं, और अगर यहाँ पे भी गठबंधन हो जाए, सबको अकोमोडेट कर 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 जाए, तो शायद एक दूसरे का और समर्थन हो पाए, मजबूती बन पाए। तो उससे बहुत बड़ा संदेश गया है, आत्मचिंतन होगा, डिस्कशन होगा। और अब वो जो रात गई बात गई हो गया है, आने वाले जो चुनाव हैं, अभी झारखंड में आप गठबंधन के साथ हैं, महाराष्ट्र में आप गठबंधन के साथ हैं, दिल्ली में अगर गठबंधन बनता है आम आदमी पार्टी के साथ, तो इंडिया अलायंस की एक बड़ी जिम्मेदारी है कि हम लोग अपनी पर्सनल पॉलिटिकल पार्टी की महत्वाकांक्षा को एक तरफ रखकर संविधान और प्रजातंत्र की और जनता की लड़ाई लड़ें।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।